नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज जो मैं वीडियो देखने जा रहा हूं आप सबके साथ और जिस पर मैं रिएक्ट करने वाला हूं वो उसका संबंध पाकिस्तान से है। पाकिस्तानी प्रधानमंत्री इमरान खान ने महिलाओं के पहनावे को लेकर, उनके ड्रेस को लेकर क्या कुछ बयान किया है वो तो सब आपको पता ही है। अब इसे लेकर पाकिस्तान में जो लड़कियां हैं, जो महिलाएं हैं, उनका क्या कहना है अपने पीएम के लिए, उस पर यह वीडियो है। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं कि आखिर इस वीडियो में है क्या, और उसके बाद फिर मैं अपना एनालिसिस करता हूं, रिएक्शन देता हूं।
If a woman is uh, uh, wearing very few clothes, it will have an impact on the men, unless they're robots.
अभी बीबीसी उर्दू पर वीडियो अपलोड हुआ है तो मुझे उर्दू पढ़ने नहीं आती, लेकिन मुझे आइडिया नहीं है कि इसमें क्या चल रहा है। लेकिन फिर भी मुझे लग रहा है कि जो स्क्रीनशॉट शेयर किए गए हैं, जो बातें इसमें बताई गई हैं, वो आगे हम सबको समझ में आएंगी। तो यहाँ पे ट्वीट किया गया है डॉक्टर अरसलान खालिद, ये मुझे लगता है कोई सरकारी आदमी है। उन्होंने कहा है कि भाई again selective out of context tweeting of what he actually said, मतलब इमरान खान का बचाव कर रहे हैं, मुझे लग रहा है ऐसा कि कि बहुत सेलेक्टिव चीज़ उसमें से निकाली गई है और ट्वीट किया जा रहा है।
I think it's disappointing and unbelievable. अगर मुल्क का प्राइम मिनिस्टर ये कह रहा है और एक बार नहीं बार बार ये कह रहा है, इसका मतलब है कि ये स्टेट की पॉलिसी है कि वो जस्टिफाई करते हैं सेक्सुअल वायलेंस अगेंस्ट वुमेन।
जैसा हमारा माशरा है, हमारे प्राइम मिनिस्टर को चाहिए कि वो अपने इस बयानिए को बदलें और गैर जिम्मेदारी जो है अपनी इतने सीरियस इशू की तरफ मत दिखाएं, बल्कि जिम्मेदार लीडर बनने की उनको ज़रूरत है, क्योंकि इस माशरे में या ओपन स्पेसेस में, पब्लिक स्पेसेस में हम औरतों का भी उतना ही हक है जितना कि मर्दों का है।
क्या वो सिर्फ मुल्क के मर्दों के वज़ीर आज़म हैं और औरतों के नहीं? क्योंकि इस बयान से तो यही मालूम होता है कि औरतें अपनी इज्जत की हिफाजत की खुद जिम्मेदार हैं।
अगर हेड ऑफ द स्टेट ये बयान दे रहा है तो आई थिंक हमारे मेरे लिए पर्सनली चीज़ें बहुत मुश्किल हो जाएंगी। जहाँ मैं रात को घर से निकलते हुए सौ बार सोचती हूँ, मैं हज़ार बार सोचूंगी।
आज का दिन पाकिस्तान की ख़वातीन के लिए नहायत ही अफसोसनाक और शर्मनाक दिन है। ये हमें बहुत अनसेफ फील करवाता है और हम ये समझते हैं और सोचने पे मजबूर हैं कि जब प्राइम मिनिस्टर साहब ही और हमारी हुकूमत के नुमाइंदे जब ऐसी स्टेटमेंट्स देंगे तो हम क्या तवक्को रख सकते हैं कि ख़वातीन किस हद तक प्रोटेक्शन की हकदार हैं यहाँ पे।
कोई रिमल मोहिद्दीन है, ये कह रही है कि school uniform in dupatta gali in Liberty when I was eight, my mom was just at the next stall, he didn't care. आप समझिए। तो दोस्तों ये है वो वीडियो, ये था वो वीडियो जिसमें आपने सुना महिलाओं को, लड़कियों को ये कहते हुए कि उन्हें अपने पीएम की बातों से बहुत शर्मिंदगी महसूस हुई है। देखिए बात भी सही है, पाकिस्तान हो या भारत हो या कहीं भी, मतलब इस तरह का बयान अगर अ, किसी देश का प्रधानमंत्री देगा, मतलब पाकिस्तान के प्रधानमंत्री अगर ऐसा बयान दे रहे हैं कि भाई लड़कियों को पहनावा जो है वो गड़बड़ है, ये तो बहुत गलत बयान है। ये चाहे कहीं भी बयान हो, आप लड़कियों के पहनावे को जिम्मेदार बता रहे हैं जो उनके साथ व्यवहार होता है या जो अ, सुलूक किया जाता है, बुरा बर्ताव किया जाता है, सेक्सुअल वायलेंस किए जाते हैं, आप उसके लिए पहनावे को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं, हेड ऑफ द स्टेट होके ऐसा कैसे कह सकते हैं आप? और मुझे लग रहा है कि वो दिल की बात निकली है पीएम इमरान खान की, क्योंकि वहाँ पे तो आपको पता ही है कि पुरुषवादी मानसिकता बहुत ज़्यादा हावी है उस मुल्क में। महिलाओं को वैसे भी अधिकार बहुत कम दिए गए हैं, महिलाओं के साथ बहुत ज़्यादा बुरा बर्ताव किया जाता है वहाँ पे। लेकिन मैं ये कहूँगा कि भाई इस तरह का बयान शोभा नहीं देता। आप महिलाओं के साथ एक तरह से ये नाइंसाफ़ी कर रहे हैं, वो ऑलरेडी जुल्म का शिकार हैं वहाँ पर, और उसके बाद आप ये कह रहे हैं कि उसके लिए उनके कपड़े जिम्मेदार हैं, उनका पहनावा जिम्मेदार है। किस सदी में हैं आप, किस दुनिया में जीते हैं आप इमरान खान साहब? तो ये तो हद ही हो गई। प्रॉब्लम हमारे यहाँ भी है, हमारे यहाँ भी कुछ लोग ऐसे हैं जो बयान देते हैं, लेकिन मैं कहता हूँ कि ये बिल्कुल गलत है। आप, आप, आपको उन लोगों को पहले समझाना पड़ेगा जो ऐसा करते हैं, उन लड़कों को, उन पुरुषों को, उनको अपनी मानसिकता बदलने की ज़रूरत है। अच्छा, जहाँ पे छोटे कपड़े नहीं होते जिनके साथ रेप हो जाता है, ठीक ठाक बुरके में होती हैं, उसमें किसकी गलती है फिर? पूरे कपड़े पहने हुए होते हैं, उसमें किसकी गलती है फिर? वो एक महिला जो थी वो सही बोल रही थी कि क्या ये सिर्फ पुरुषों के लिए है?
मतलब पुरुष हैं तो ठीक है, महिलाओं के लिए कोई कुछ नहीं सोचता। एक मैसेज वहाँ पे मैं देख रहा था, आ, इनका मैसेज था, हाँ, फरहीन अली सैयद का मैसेज था। ये बता रही हैं कि जब वो पाँच साल की थी तो वो फ्रॉक पहनती थी, सेवेंथ ग्रेड में स्कूल यूनिफॉर्म पहनी उन्होंने, सलवार कमीज़ पहनी, दुपट्टे के साथ रही और तब वो मार्केट में थी अपनी माँ के साथ, सलवार कमीज़ और चादर ओढ़े। एक महीने पहले भी जब वो बाज़ार गई तो वहाँ भी उन्होंने लूज़ कुर्ता और सलवार पहन रखा था, दुपट्टा था, मास्क था और एंड में लिखा है उन्होंने नेवर एंडिंग लिस्ट। आप समझ रहे हैं इस दर्द को? आप महिलाओं के हक की बात करते हैं, ये कैसा हक है कि जब ये महिला पाँच साल पहले भी उन्हीं परिस्थितियों में थी, उन्हीं चीज़ों को फॉलो करती थी, आज भी वो उन्हीं चीज़ों को फॉलो करती है, उन्हीं परिस्थितियों में है, तो हालात कहाँ बदले हैं? और इन सब के लिए महिलाएं जिम्मेदार हैं, इन सब के लिए लड़कियां जिम्मेदार हैं, पहनावा जिम्मेदार है। शर्म कीजिए, कहीं भी हो, मैं कहूँ पाकिस्तानी नहीं, मैं दुनिया के किसी भी देश में, भारत में भी कहता हूँ, पहनावा जिम्मेदार नहीं हो सकता इसके लिए, बिल्कुल नहीं। तो इस मानसिकता को बदलने की ज़रूरत है। जल्दी हाजिर होता हूँ एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।